What's up ladies and gentlemen and welcome back to another Pokemon Unite video. आज की वीडियो में हम लोग एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं एंड that is तुम्हारा कनेक्टिविटी इशू। जी हाँ, आप में से कई सारे लोगों का ये नेटवर्क एरर यहाँ पर आ रहा था, तो मैंने सोचा क्यों ना इसके ऊपर वीडियो बना देता हूँ। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं तुम्हें टोटल पांच स्टेप्स बताने वाला हूँ। तुम्हें भाई उन पांचों के पांचों स्टेप्स को फॉलो करना होगा। तुमने अगर कुछ भी मिस कर दिया तो भाई तुम्हारी गेम नहीं चलने वाली, ठीक है। पहले बता रहा हूँ, तुम्हें पांचों के पांचों स्टेप्स ही फॉलो करने पड़ेंगे और तब उसके बाद तुम्हारी गेम आराम से चल जाएगी। तो भाई वीडियो बिल्कुल एंड तक देखना, कुछ भी मिस मत करना और हर एक स्टेप बहुत ही ज्यादा क्रूशियल है। तो ठीक है, फटाफट चलते हैं तुम्हारी नेटवर्क एरर की प्रॉब्लम सॉल्व करने। सबसे पहला सोल्यूशन है तुम्हें ये चेक करना है कि तुम इंटरनेट कौन सा यूज कर रहे हो और उसका स्पीड कैसी है। यहाँ पर मैं ना सबसे पहले अपना एयरटेल वाला इंटरनेट इस्तेमाल करने वाला हूँ और तुम लोग देख सकते हो वो कितना ज्यादा बेकार है, ठीक है। हम लोग यहाँ पर देख सकते हो उसका कोई भी स्पीड नहीं आ रही है, एक एमबीपीएस भी नहीं यहाँ पर आ रही है। तो उसकी वजह से कई बार you know stationary connection में दिक्कत जरूर आती है और तुम्हें भी you know ये दिक्कत आ सकती है। तो मैंने भी ये दिक्कत फेस करी। Then I switch to Jio, ठीक है। अब जैसे मैंने जियो पे स्विच करा तो तुम लोग देख सकते हो उसकी स्पीड is good. मैं ये नहीं बोलूंगा कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, डिसेंट है भाई, पाँच से दस एमबीपीएस स्टिल तुम्हारे लिए वर्थ it है। तो कहीं ना कहीं तुम लोग भी ये चीज़ चेक कर सकते हो। Speed test by Ookla, there is an app, उसको डाउनलोड करो और फिर तुम उस पर्टिकुलर इंटरनेट पे खेलो। और हमेशा ना इस ये करने के बाद तुम्हें अपने फोन को एक बार एयरप्लेन मोड पे डालना होगा, ठीक है। अब हम चलते हैं हमारे तीसरे solution के ऊपर।
So for the
थर्ड सोल्यूशन, तुम्हें क्या करना होगा, तुम्हें अपने अबाउट फोन में जाना होगा एंड then वहां पर सर्च करना होगा मैनेज ऐप्स, ठीक है। मैनेज ऐप्स पे सर्च करने के बाद तुम्हें अपना एप्लीकेशन यहाँ पर खोल लेना होगा and that is Pokemon Unite. जी हाँ, सही सुना, इंस्टेंटली तुम्हें Pokemon Unite में जाना होगा और वहां पर ना एक ऑप्शन दिखता है and that is app permission. अगर वहां पर दो परमिशन है तो ठीक है। फिर उसके बाद आता है एक रिस्ट्रिक्ट डेटा यूसेज। तुम लोग यहाँ पर देख सकते हो मेरे तीनों टिक है, इसका मतलब भाई मेरा गेम इन तीनों नेटवर्क के ऊपर चल सकता है, चाहे मैं एयरटेल का you know internet use करूं, चाहे मैं जियो का यूज करूं, चाहे मैं वाईफाई का यूज करूं, ठीक है। मेरी गेम तीनों पे चलने वाली है। अब एक बार मैं तुम्हें you know अपना वाईफाई का रिस्ट्रिक्ट हटा के दिखाता हूं और मतलब यहां से रिस्ट्रिक्ट हटा देता हूं, ठीक है, और then wifi पे गेम चला के दिखाता हूं, तब मेरे साथ क्या दिक्कत आती है, ठीक है। इंस्टेंटली जैसे मैंने वाईफाई को अनटिक करा, फिर उसके बाद मैं गेम खेलने चला गया, बहुत ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। और मेरी लोडिंग करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आने वाली है गेम के अंदर। तुम लोग देख सकते हो अभी गेम नॉर्मल चल रही है, ठीक है। ये तो होम स्क्रीन है तो बिना इंटरनेट के भी आ जाती है। फिर उसके बाद ये जो Pokemon Unite वगैरह का लोगो है, ठीक है, ये सब तो नॉर्मली आ जाता है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन उसके बाद तुम लोग देख सकते हो मेरा गेम नहीं आ रहा, कनेक्टेड टू सर्वर दिखा रहा है और कुछ भी नहीं हो रहा, ठीक है। तो ये चीज़ें तुम्हें ध्यान में रखनी है कि कहीं तुम्हारा you know restrict data तो नहीं होके रखा, कहीं तुमने जिस इंटरनेट या फिर जिस वाईफाई पे इस्तेमाल कर रहे हो उसको रिस्ट्रिक्ट तो नहीं करके रखा।
तो वो चीज़ तुम्हें ध्यान में रखनी पड़ेगी। अब मैं तुम्हारे सामने एक बार वाईफाई पे क्लिक करता हूँ, मैं वाईफाई पे ही गेम चलाने वाला हूँ और उसी वक्त तुम्हें इंस्टेंटली एक बार गेम दोबारा लॉन्च करके दिखाता हूँ। तुम लोग देख सकते हो यहाँ पर वाईफाई पे ही गेम चल रहा है हमारा। फिर से मैंने यहाँ पर गेम लॉन्च कर दी है एंड उसके साथ साथ नॉर्मल वही इंट्रो वाले में तो कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं, ये तो अगेन ये तो नॉर्मल भी चल जाता है। बट अब इसके बाद इंस्टेंटली तुम लोग देख सकते हो मेरी गेम इंस्टेंटली रन करने लग जाएगी, ठीक है। इंस्टेंटली यहाँ पर लोड हो गया, कोई रिस्ट्रिक्ट डाटा नहीं है, उसको इंटरनेट अच्छा मिल रहा है, हमारी नोटिफिकेशन स्क्रीन वगैरह भी आ चुकी है और इसके बस दो तीन सेकंड बाद हमारी स्टार्ट स्क्रीन भी आ जाएगी because wifi मेरा काफ़ी ज़्यादा अच्छा है and phone is also decent. So yeah ये थी हमारी एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट तीसरी ट्रिक, ठीक है। तुम लोग इसको बड़े आराम से इस्तेमाल कर सकते हो एंड I think so ये तुम्हारे लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी भी साबित हो सकती है, ठीक है। इसके बाद हम लोग बढ़ेंगे हमारी सीधा चौथी ट्रिक के ऊपर। अब तुम्हें चौथी ट्रिक के लिए भी you know फिर से अपने मैनेज ऐप्स के अंदर ही जाना पड़ेगा एंड then उसके बाद तुम्हें गेम के नीचे जाके यहाँ पर you know clear cache करना पड़ेगा। क्लियर डाटा भी कर सकते हो, लेकिन उससे पहले मैं तुम्हें बता दूं तुम्हें अपना अकाउंट ना लिंक कर लेना है कोई भी you know trainer ID या फिर गूगल अकाउंट के साथ। अगर तुमने उसके पहले ही क्लियर अकाउंट या क्लियर डाटा कर दिया तो तुम्हारे लिए दिक्कत आ जाएगी, ठीक है। ये सारे के सारे स्टेप्स फॉलो करने के बाद you have to go for the clear data, ठीक है। जैसे ही तुम ये चीज़ कर लोगे फिर तो उसके बाद तुम लोग दोबारा आराम से गेम को रीलॉन्च कर सकते हो, कोई भी दिक्कत तुम्हें नहीं आने वाली। और एक और चीज़ ध्यान में रखना यार कि तुम्हारे पास ना स्टोरेज होनी चाहिए because additional data Pokemon download करता रहता है और अगर वो तुम्हारे पास एडिशनल डाटा नहीं आ रहा तो तुम्हारे लिए दिक्कतें हो सकती हैं, ठीक है। अब हम चलते हैं हमारी वंस एंड फाइनल सोल्यूशन के ऊपर, जो कि ये सारे सोल्यूशन के बाद तुम्हारे लिए गेम चला ही देगा। ये सबसे इजी सोल्यूशन है एंड that is तुम्हें अपना फ़ोन को एक बार रीबूट करना है एयरप्लेन मोड पे डालने के बाद। जी हाँ, बहुत ज़्यादा सिंपल है, ये सारे स्टेप्स तुम, तुम लोग फॉलो कर लोगे। फिर उसके बाद तुम्हें यहाँ पर एयरप्लेन मोड पे रीबूट करना है। अब एक चीज़ याद रखना भाई, सारे स्टेप्स तुम्हें फॉलो करने होंगे, अगर तुमने कोई भी स्टेप मिस करा तो तुम्हारे लिए दिक्कत आ जाएगी, ठीक है। तो यार यही चीज़ है, हमारे फ़ैन के साथ नेटवर्क एरर वाली दिक्कत आ रही थी तो मैंने उनको यहाँ पर ये वीडियो बना के दे दी है, तो you shout out to him. और अगेन आज की वीडियो के लिए इतना ही। I hope आप लोगों को अच्छा लगी होगी। मैं आपसे मिलूंगा अगली बार, तब तक।